हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम आपको 3-4 येर बेबी के लिए फुल घेर हमरे लकट फ्रोग बनाना सिखाते हैं इसके लिए हमने सवा मिटर यानि 1.25 सेंटी मिटर फेब्रिक का इस्तमाल किया है आईए वीडियो शुरू करते हैं ये देखिए फ्रेंड्स ये हमने दो पीस ले लिए हैं ये योग के पीस है इसकी इस तरीके से चोड़ाई 14 इंच है और लेंध इसकी 10 इंच है डबल पीस ये हमारे हैं इनको एक बार हम इस तरीके से पीस ये हमारे यहां पर हो गए हैं शॉल्डर हमें 4.5 इंच रखना है और आर्म होल की लेंध हमें 5 इंच रखनी है इस तरीके से सीधा निशान लगा लेते हैं यहां से हमें ऐसे चकोर कर लेते हैं इसमें हमें ऐसे करते हुए गोलाई कर देनी है नीचे की साइड से हमें आधा इंच फिटिंग का निशान लगाना है इससे हमारी फिटिंग बहुत जादा अच्छे आती है अब हमें गले की चोड़ाई टू इंच रखनी है और लेंध हमें इसकी थ्री इंच रखनी है इसमें हम ऐसे करते हुए गोलाई का निशान लगा लेते हैं अब हम सभी निशानों को कटिंग कर लेते हैं यहां से शोल्डर पर से हमें हलका सा ढालदार कट करना है जिससे हमारी फिटिंग अच्छे आती है नेक को भी हम ऐसे ही कटिंग कर लेते हैं यह देख सकते हैं दोनों पीस हमारे कटिंग हो गए हैं एक पीस को हम अलग कर देते हैं और एक पीस को हम 2 इंच बेक साइड से कट कर लेते हैं ताकि बेबी के सिर में पहनाने में परिशानी ना हो ये हमने पट्टी ली है एक जिसकी लेंद 3 इंच है और चोड़ाई इसकी 2 इंच है इसको हम बीच से ऐसे करते हुए कट कर लेते हैं और सीधी साइड पर ये हमें रखनी है और बेक साइड में पलट लेनी है ये देखिए फ्रेंग्स ये हमने एक पीस लिया है जिसकी लेंद 36 इंच है और चोड़ाई भी इसकी 36 इंच है डबल करके हमने ये पीस रख लिया है डबल करके इसकी लेंद 18 इंच है और इस तरीके से 36 इंच है अब एक बार और हम इस पीस को डबल कर लेते हैं ये देखिए इसकी चार तहे हो गई है कपड़े की अब जिस साइड से हमारा जुड़ा हुआ हिस्सा है दोनों साइड से उस साइड से हमें इसके उपर के योग का निशान लगाना है 4 इंच हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं इस निशानों को सभी को इस तरीके से हम मिला लेते हैं टोटल लंबाई हमारी 18 इंच है तो हम 18 इंच का सब जंगे पर ऐसे ही निशान लगा लेते हैं अब हमें इन सभी निशानों को मिला लेना है ऐसे करते हुए हम सभी निशान मिला कर बराबर कर लेते हैं यह देखिए अब हम दोनों निशानों को कटिंग कर लेते हैं नीचे की साइड से भी हमें इसको कटिंग कर लेना है फ्रेंट्स इस फ्रोक का छोटे से कपड़े में ही काफी जादा गहरा बनकर तयार हो जाता है ये देखिए हमारा काफी गहरा इसमें बनकर तयार हो गया है साइड से नीचे की गोलाई से जो हमारा कपड़ा बचा हुआ है उसमें से हम इसको सीधा करकर पाइपिन काट लेते हैं ये रेव की पाइपिन काट रहे हैं नेक और आर्म होल में लगाने के लिए इसमें हम पाइपिन नहीं लगाएंगे अंदर की साइड को पट्टी लगाएंगे तो एक इंच की पाइपिन हमें पहुत छोड़ाई में चाहिए ऐसे करते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेते हैं नेक पर अब हमें इसमें बीच में हलका सा कट लगाना है कट लगा रहे हूँ जब आप तो धियान रहें आपकी सिलाई नहीं कटे अब हम इसके नीचे सब कपड़ा कर लेते हैं और इस पट्टी के उपर एक सिलाई लगा लेते हैं इस तरीके से अगर आप पट्टी लगाती हैं तो आपकी पट्टी बहुत जाद अच्छी फिनिशिंग के साथ लगती है और आपको फॉल्ड करने में भी इसको आसानी रहती है ये देख सकते हैं अब हम इसको अंदर की साइड को फॉल्ड करते हुए इसके उपर एक सिलाई लगा लेते हैं आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी पट्टी ये तैयार हो गई है आप किसी भी चीज में इस तरह की पट्टी की जरुत हो आप इसी तरह के से लगाईएगा आपकी पट्टी बहुती जादा फनिशिंग के साथ तयार हो जाएगा अब हम दोनों शोल्डर मिला लेते हैं और इसके उपर सिलाई लगा लेते हैं फ्रेंट्स जब हम शोल्डर पर सिलाई लगा रहे हैं तो हमें ध्यान लगना चाहिए कि शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए इससे जब पाइपिन या पट्टी या स्लीव बगेर हम लगाते हैं तो साइड से हमारे शोल्डर उधरते नहीं है अब ये हमने रेब की जो एक इंच की पट्टी काटी थी उसको रखते हैं इसके उपर आर्म होल के और इसमें सिलाई लगा लेते हैं प्रेंट इस पट्टी को हमें बिल्कुल भी नहीं कीजना है डिली-डिली छोड़ते हुए लगाना है और इसके अंदर कट लगालेंने हैं छोटे-छोटे से जब हम कट لगा रहे हैं तो हमारी सिलाई कट नहीं चाहिए अब सब फैब्रिक हम से नीचे की साइड को कर लेते है और इसके उपर एक खिनारे पर सिलाई लगा देते हैं इस तरीके से आप किसी भी चीज में पट्टी लगा सकते हैं आपकी बोहत फिनिशिंग के साथ पट्टी तयार हो जाएगी बेक साइड के नेक में भी हम ऐसे ही पट्टी लगा लेते हैं हमारा गोलाई में कटा हुआ होता है ये देखी कितने अच्छी तरीके से हमारी पट्टी लगकर तयार हो गई है अब इस पट्टी को हम इस तरीके से अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इसके उपर एक सिलाई लगा देते हैं यह हमारी पट्टी तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ यह पट्टी तयार हो गई है इस साइड पर भी हम इस पट्टी को इसी तरीके से लगा लेते हैं और नेक में भी हमें सेम ऐसे ही पट्टी को लगा कर तयार कर लिया है यह हमारे पास थोड़ा सा एमरोडरी का फेब्रिक है इसको हम यहाँ पर बेल्ट में इस्तमाल करेंगे इसकी चोड़ाई 2 इंच है और लंबाई हमें योग की चोड़ाई के हिसाब से 14 इंच लेनी है इसको हम यहाँ पर रखकर लगा देते हैं अब हमें इसको उपर की साइड से फॉल्ड कर लेना है और इस पर एक सिलाई लगा देनी है इस तरीके से यह हमारी बेल्ट तैयार हो जाती है यह देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी यह फ्रोक लग रही है यह हमारी बेल्ट है यह चोड़ाई में 3 इंच है दो बेल्ट हमने ले ली है और इसकी लेंद 25 इंच है हमें इसको ऐसे डबल करते हुए इसके उपर सिलाई लगा लेनी है पूरी बेल्ट पर हमें दोनों बेल्ट से हम इसी तरीके से तैयार करनी है साइड में सिलाई लगाते हुए अब इस साइड से हम V-shape का इसको कट कर देते हैं यह देखे ऐसे V-shape में हमारे कटिंग हो गया है अब हम इस V-shape में भी सिलाई लगा देते हैं दूसरी बेल्ट भी हमें सेम ऐसे ही बनानी है हम आपको V-shape में उसको काटना बताते हैं यह देखे ऐसे करते हुए V-shape में बेल्ट को काट देते हैं और यहां पर सिलाई लगा कर इसको तैयार कर लेते हैं अब हम इस बेल्ट को किसी भी चीज से पलट सकते हैं दोनों बेल्ट हमें पलट लेनी है अपनी सीधी कर लेनी है इन नोक को हम सुई की मदद से निकाल लेते हैं यह देखे हमारी दोनों बेल्ट तैयार हो गई है अब हम इस बेल्ट को यहां पर साइड में रखते हैं और दूसरा पीस ले लेते हैं और ऐसे करते हुए इसको बेल्ट को दोनों पीस के बीच में रखकर इस पर सिलाई लगा देते हैं पक्का करते हुए हम इसको एक सिलाई इसके उपर और लगा देते हैं इस साइड में भी हम अपनी बेल्ट को इसी तरीके से रखकर लगा देते हैं अब हमें इसको वापस डबल सिलाई कर देनी है यह हमारा योग बनकर तयार हो गया है यह हमारा उपर की साइड का गेरे का हिस्सा है इसमें हमें एक सिंगल सिलाई लगा देनी है जिससे इसमें हलकी हलकी सी चुन्नटे आ जाती है आपका गेरा यह सिलाई लगाने की वज़े से खिचता भी नहीं है ये बिल्कुल बराबर घेरा फ्रोक में योग में लगकर बहुत प्यारा लगेगा देखिए हमने सिलाई लगा कर इस तरीके से तयार कर लिया है अब हम योग और घेर को एक साथ जोड लेते हैं इस तरीके से इसमें चारों तरफ सिलाई लगा देते हैं फ्रेंट्स इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चारो तरफ से हम अपना घेर इसी तरीके से करके लगा लेते हैं घेर और योग को एक साथ जोड लेते हैं ये फ्रोक का नीचे का घेरा है घेरे को हमें दो सिलाई लगा कर तैयार कर लेना है फ्रेंट्स घेरा जब आप मोड रहे हैं तो धिएन रखें गेरे को जादे चोड़ाई में हमें नहीं मोड ना है क्योंकि इसको हमने गोलाई में फ्रोक को कटिंग किया हुआ है जिसकी वज़े से किसी जंगे से हमारी सीधी शेप आती है फ्रोक में नीचे से अब हम इस पर किनारे पर एक और सिलाई लगाते हैं आप देख सकते हैं बिना इरन किये हुए भी हमारे घेरा कितना प्यारा बैठ गया है ये देखिए हमारी फ्रक कंप्लीट हो गई है और कितनी प्यारी सी इसकी शयप आई है ये 3-4 इयर बेबी के लिए फ्रक है जरूर कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने ने डिजाइन के साथ तब तक के लिए बाई बाई